हेलो फ्रेंड्स, अब आप एक प्रोग्राम बना के देखिए सम ऑफ टू नंबर्स का। अगर आप कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ रहे हैं तो सिंपल सिंपल प्रोग्राम तो आपको बनाने आने चाहिए। इसके बाद हम अच्छे अच्छे प्रोग्राम भी बनाएंगे। तो आप सम ऑफ टू नंबर्स का प्रोग्राम बनाइए, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, आप इस वीडियो को पॉज कर लीजिए और बना के देखिए। I hope आपने ट्राई किया होगा। मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो मैं यूज़र को एक मैसेज दूंगा, welcome, this is program for sum of two numbers. Okay, उसके बाद मैं एक x नाम के वेरिएबल में यूज़र से फर्स्ट नंबर इनपुट कराऊंगा। ठीक है, मैं यूज़र को मैसेज दूंगा एंटर फर्स्ट नंबर। ठीक है, अब मैं जो जो यूज़र ने नंबर एंटर किया मैं उसको इंटीजर टाइप में चेंज कर दूंगा, क्योंकि वेरिएबल की वैल्यू चेंज हो सकती है तो मैंने चेंज कर दी। ऐसी मैं y में क्या करूँगा, सेकंड नंबर के लिए इनपुट करा लूँगा। ठीक है, अब मैं इस y, y में जो भी वैल्यू स्टोर होगी मैं उसे इंटीजर टाइप में चेंज कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद मुझे प्रिंट करवाना है sum of two numbers is plus, यहाँ पे क्या, यहाँ पे x plus y। ठीक है, अब x plus y ये इंटीजर टाइप में है तो मैं इनको स्ट्रिंग्स में चेंज कर लेता हूँ ताकि ये दोनों स्ट्रिंग कंकैटिनेट हो जाए। ये प्रोग्राम हमारा तैयार है, इसको सेव कर लेता हूँ मैं, F5 से रन कर लेता हूँ। ठीक है, एंटर फर्स्ट नंबर, मान लीजिए मैंने एंटर किया 15, एंटर सेकंड नंबर, मान लीजिए मैंने एंटर किया 15, sum of two number is 30। ठीक है, अब I hope आपको ये समझ आ गया होगा। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे x को इंटीजर में ना चेंज करूँ और y को इस इंटीजर में ना चेंज करूँ तो क्या होगा, आप खुद ही देख लीजिए। ठीक है, enter first number, first number मैंने एंटर के लिए मान लिया 15, एंटर सेकंड नंबर मैंने मान लिया 15, तो 1515, तो दोनों स्ट्रिंग दो स्ट्रिंग कंकैटिनेट हो चुकी हैं, मतलब कि ये दोनों नंबर आपस में जुड़ चुके हैं। ठीक है, और इन तो ऐसा नहीं होना चाहिए था, इसलिए हमने उनको इंटीजर टाइप में चेंज किया था। अगर मैं स्ट्रिंग भी ना लिखूँ यहाँ पे तो क्या होगा, ठीक है, एंटर फर्स्ट नंबर मान लीजिए मैंने एंटर किया 15, एंटर सेकंड नंबर मान लीजिए एंटर किया 15, तो 1515, तो फिर से 1515 आया। तो फ्रेंड इसलिए हम कहते हैं कि आप बता दीजिए कि ये इंटीजर में चेंज कर लीजिए। हम प्रिंट कमांड के अंदर भी ये काम कर सकते हैं इंटीजर वाला, ठीक है। और हम इसके बाद इसमें बाहर ऐसे स्ट्रिंग लिख देंगे, तो ये भी हमारा प्रोग्राम बिल्कुल सही वर्क करेगा। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। मैं मान लीजिए मैं बड़ा नंबर ले लेता हूँ 156 और दूसरा नंबर ले लेता हूँ मैं 4, तो 160, तो बिल्कुल आउटपुट बिल्कुल सही आ रही है। तो ये प्रोग्राम हमारा बन के तैयार है। तो ये तो था प्रैक्टिस के लिए। अब मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कंसेप्ट समझाने जा रहा हूँ Procedure का। Procedure का, ठीक है। इसको समझने के लिए आप सोचिए कि प्लस ऑपरेटर क्या काम करता है। प्लस ऑपरेटर, ठीक है, प्लस ऑपरेटर क्या काम करता है, दो इनपुट लेता है, ठीक है। प्लस ऑपरेटर क्या करता है, दो इनपुट लेता है या दो से ज़्यादा और मोर, और उस पर कुछ काम करता है और उन नंबर का सम हमें दे देता है, ठीक है। ये काम करता है प्लस ऑपरेटर, ठीक है। और Procedure क्या है? Procedure एक तरीका है जिससे हम खुद के फंक्शन बना सकें, ठीक है। अब ये प्लस ऑपरेटर तो प्री डिफाइंड होता है, ठीक है। अब हम ऐसे खुद के Procedure, खुद के फंक्शन बनाएंगे जो कि हमारे लिए कुछ काम करे, ठीक है। अब हम इसको एक एग्जांपल से समझेंगे, ठीक है। ये बेसिकली हम कह सकते हैं हम खुद के फंक्शन कैसे डिफाइन करें उसको Procedure बोलते हैं, ठीक है। और वो काम हम कैसे करते हैं उसका सिंटैक्स देख लीजिए आप, ठीक है। सबसे उसके लिए हम यूज़ करते हैं डिफाइन, उसके लिए हम डिफाइन कीवर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम Procedure का नाम या अपने फंक्शन का नाम, जैसे कि मान लीजिए मैंने अपना फंक्शन बनाना है सम का, ठीक है। उसके बाद ब्रैकेट में हम लिखते हैं कि क्या इनपुट होगी। जैसे प्लस ऑपरेटर कुछ इनपुट लेता था, ऐसे ही हम हम कोई फंक्शन बनाएंगे वो कुछ इनपुट लेगा, ठीक है। वो इनपुट हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। आपको नहीं समझ आ रहा होगा, एग्जाम्पल के बाद आपको समझ आएगा। मान लीजिए सम ऑपरेटर ने दो इनपुट ली, ठीक है, A plus B, A plus O sorry A comma B, ठीक है। सम ने दो इनपुट ले ली, मान लीजिए ए कोमा बी, ठीक है। तो प्लस ऑपरेटर तो प्लस ऑपरेटर का तो पक्का होता था कि वो हमें आउटपुट में दोनों का सम ही देगा, पर हम जब अपने खुद के Procedure बनाएंगे तो हम डिफाइन करेंगे कि हमें इन दोनों इनपुट से क्या काम करवाना है, ठीक है। जैसे कि मुझे इन दोनों इनपुट से काम करवाना है प्लस करने का, ठीक है। तो मैं क्या, तो इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन भी आता है, ठीक है। तो अपना खुद का फंक्शन कैसे बनाते हैं हम, डिफाइन, उसके बाद जो जो भी हमने Procedure बनाना है उसका नाम, उसके बाद ब्रैकेट में हम इनपुट लिखते हैं। दो इनपुट हो सकती हैं, दो से ज़्यादा भी इनपुट हो सकती हैं, इनपुट में स्ट्रिंग भी हो सकती है, कोई वेरिएबल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हम एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको समझ आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखना होता है रिटर्न। रिटर्न रिटर्न का मतलब होता है कि ये दो इनपुट लेगा और आउटपुट में क्या देगा, जो आउटपुट में देगा वो भी हम खुद डिसाइड करेंगे। मान लीजिए आउटपुट में ये इन दोनों नंबर का प्लस सम कर देगा, ठीक है। तो इसका फ़ायदा क्या होगा, अब वो भी देख लीजिए। मान लीजिए हमने ऐसा फंक्शन डिफाइन कर दिया खुद, ठीक है। अब हम अपना कोई प्रोग्राम बना रहे हैं और उसमें हम चाहते हैं कि उसमें हम चाहते हैं कि अब मैं अगर कमांड दे दूं प्रिंट, ठीक है, और प्रिंट कमांड के प्रिंट कमांड के बाद मैं अपने फंक्शन का नाम लिख दूं अगर सम, और उसके बाद मैं ब्रैकेट में लिख दूं कि five comma ten, five comma ten, ठीक है। मैं इसको सेव करता हूँ और रन करता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ। सॉरी, यहाँ पे पैरेंथेसिस नहीं लगाया मैंने प्रिंट प्रिंट के बाद, ठीक है। मैं इसको सेव करता हूँ और रन करता हूँ, ठीक है, 15। तो हुआ क्या, 15 हो गया ना। तो अब देखिए यहाँ पे क्या होगा। सबसे पहले हमने डिसाइड कर लिया कि कुछ भी ऐसा फंक्शन होगा सम नाम का, उसके अगर आउटपुट में हम ए कॉमा बी दो भी इनपुट, दो भी कोई भी दो इनपुट लेंगे, उनका हम उनका आउटपुट दोनों का प्लस आ जाएगा। ऐसे ही हमने क्या किया, एक प्रिंट कमांड ली, ठीक है, उस सम सम नाम के फंक्शन में हमने दो इनपुट रख दी, तो इन दोनों इनपुट का सम इन दोनों का प्लस आएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे डिफाइन किया था, ठीक है। तो ये कोड सिर्फ एक लाइन का है, ये तो हमने अपना फंक्शन डिफाइन किया है, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे a प्लस बी की जगह a टाइम्स बी कर दूँ और अब मैं इसको रन करूँ, अब अब देखिए क्या आउटपुट आ रही है, 50। ये देखिए 50 आउटपुट आ रही है, ठीक है। तो ये है फ़ंक्शन। अब बात आती है कि हम फ़ंक्शन क्यों पढ़े, ये तो हम वैसे भी कर सकते थे। फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि फ़ंक्शन कंसेप्ट इम्पोर्टेंट नहीं है। असल में बात ऐसी है कि फ़ंक्शन के बिना किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में गुजारा है ही नहीं। मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। ये आपको आगे चल के समझ आएगा। अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि अगर हम प्रोग्राम को अपने दूसरे तरीके से बनाते हैं तो ज़्यादा मेमोरी कंज्यूम होती है, ऐसे बनाते हैं तो कम मेमोरी लगती है, और भी बहुत फ़ायदे हैं। वो अभी आपको जैसे जैसे हम एग्जांपल करते जाएँगे वो आपको क्लियर होता जाएगा। और जो अच्छे प्रोग्रामर्स होते हैं वो अपने प्रोग्राम ऐसे ही बनाते हैं, ठीक है। अब आप फ़ंक्शन समझ लीजिए, डिफाइन कीवर्ड आपको यूज़ करना ही करना है। उसके बाद आपको फ़ंक्शन का नाम दे देना है, आप कुछ भी दे सकते हैं। जैसे कि मुझे मुझे नाम देना है यहाँ पे मल्टीप्लाई, ठीक है। और मुझे यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अगर मुझे इस फ़ंक्शन को काम करवाना है, ठीक है। तो यह है फ़ंक्शन, ठीक है। तो मैं इसको सेव करता हूँ, इसको रन करता हूँ, तो फिर से 50 आउटपुट आई है। हम एक से ज़्यादा फ़ंक्शन डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक और फ़ंक्शन डिफाइन कर सकता हूँ, नीचे कर देता हूँ डिफाइन, मुझे फ़ंक्शन डिफाइन करना है सब्ट्रैक्ट का, या कुछ भी नाम ले सकते हैं आप फ़ंक्शन का, वो भी दो आउटपुट लेगा, ठीक है, ए और बी, ठीक है। और वो क्या करेगा, यहाँ पे सेमी को, यहाँ पे कोलन का साइन ज़रूर लगा देना, ठीक है, नहीं तो आपका Procedure गलत हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसमें, यहाँ पे मैं आउटपुट में चाहता हूँ कि b माइनस ए हो, ठीक है। और मैं अगर प्रिंट करवाऊँ, अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊँ सब टेन कोमा फिफ्टी, ठीक है, मैं इसको सेव कर लेता हूँ, रन करता हूँ, आउटपुट देखिए क्या आ रही है, फिफ्टी और फोर्टी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई का हमने काम किया है, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट का काम किया है। अब देखिए, अब मुझे एक बहुत बड़ा प्रोग्राम बनाना है, ठीक है। मैं पहले डिफाइन कर लूँगा कि मुझे इस प्रोग्राम में क्या क्या चाहिए। मैं पहले बड़े सारे फंक्शन बना लूँगा कि इस फंक्शन से ये काम होगा, इस फंक्शन से ये काम होगा। जैसे कि अगर आगे चल के हम अच्छे प्रोग्राम बनाएंगे तो ये यूज़ करेंगे, ठीक है। तो उसमें फिर बाद में जब हम अपने उस काम को करने लगेंगे तो हमें सिर्फ एक एक दो दो लाइन लिखनी पड़ेगी। जैसे ये एक लाइन लिखी तो दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन हो गया, एक लाइन लिखी तो ये दो नंबर का सब्ट्रैक्शन हो गया, ठीक है। ये काम वैसे भी हो सकता था, ये मैंने आपको समझाने के लिए ये एग्जांपल लिया है। इसके यूज़ तो अच्छे हैं, ये मैंने आपको समझाने के लिए ऐसा एग्जांपल लिया। अब बात करते हैं कि क्या क्या ध्यान में रखनी है आपको चीज़ें किसी Procedure को डिफाइन करते हुए। सबसे पहले तो मैं दो लाइन हटा देता हूँ। सबसे पहले तो आपको डिफाइन कीवर्ड यूज़ करना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, और रिटर्न कीवर्ड और डिफाइन कीवर्ड, एक Procedure को डिफाइन करते हुए ये दोनों वर्ड तो आएंगे ही आएंगे, और सेमीकोलन, ये तीनों चीज़ें मस्ट हैं। उसके बाद Procedure का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं। ये इनपुट्स हैं, इनपुट्स ये Procedure की इनपुट्स हैं, फंक्शन की हमारे इनपुट है, ठीक है। और ये भी इम्पोर्टेंट है कि आप इनको कोमा से ही सेपरेट कीजिए, और कोई सिंबल से सेपरेट नहीं हो सकती है इनपुट, और इनपुट दो से ज़्यादा भी हो सकती है, सिर्फ एक इनपुट भी हो सकती है, ठीक है। और अब मेन बात, रिटर्न स्टेटमेंट, ठीक है, <coughs> ये ये हमने फंक्शन डिफाइन कर दिया, ठीक है। इसके बाद जो काम होगा ना वो थोड़े स्पेस के बाद होगा। डिफाइन के बाद, डिफाइन तक, यहाँ तक हमने, यहाँ तक हमने कोई स्पेस, यहाँ तक के स्पेस में हमने कुछ नहीं लिखना, ठीक है। तो होता क्या है, python का जो कोड होता है वो वाइट स्पेसेस को भी काउंट करता है। वाइट स्पेसेस बहुत मैटर करता है python में। अगर आपने कोई और लैंग्वेज पढ़ी होगी, जावा, सी प्लस प्लस, सी, तो उसमें आपने देखा होगा बहुत सारे ना ऐसे ऐसे ब्रैकेट्स मिलेंगे आपको, ऐसे ऐसे, मतलब कि करली ब्रैकेट्स, करली ब्रैकेट्स, ये वहाँ पे अगर हम कुछ काम करते तो इन ब्रैकेट्स के बीच में करते थे, पर ये python में हम जो काम करते हैं थोड़ा स्पेस छोड़ के करते हैं, ठीक है। तो python में इन ब्रैकेट्स का काम स्पेस करता है। अगर आप यहाँ पे स्पेस नहीं देंगे तो ये एरर देगा, ठीक है। तो ये था कि हम अपने एक Procedure, अपने फंक्शन को कैसे डिफाइन करते हैं।
ठीक है, हम यहाँ बोलते हैं कि हमने एक हमने एक फ़ंक्शन को डिफाइन करने के लिए उसका नाम लिखा और उसने दो इनपुट ली और आउटपुट में हमें ये दिया। ऐसे रीड करते हैं इसको। और जब भी हम कोई, मान लीजिए दो फ़ंक्शन हमने डिफाइन कर दिए, ठीक है, उसके बाद हम अपनी कोडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और लिखते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्रिंट, तो हम कहेंगे कि जैसे हम लिखते हैं ना प्रिंट, और यहाँ पे Procedure का नाम लिखते हैं, ठीक है, हम यहाँ कहते हैं कि हमने सब नाम के फ़ंक्शन में दो वैल्यू पास करा दी, दो वैल्यू पास करा दी मतलब दो इनपुट दे दी, दो आर्गुमेंट्स पास करा दी, ठीक है। ऐसे वर्ड्स भी यूज हो सकते हैं, आर्गुमेंट्स, ठीक है, वैल्यूज, दो वैल्यूज पास करा दी, दो आर्गुमेंट्स पास करा दिए, तो हम मैं सिंपली बोलूँगा कि हमने दो इनपुट दे दिए, ठीक है, और आउटपुट में हमें रिजल्ट देगा, ठीक है। तो ये था Procedure कैसे डिफाइन करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में ये तो सिर्फ बेसिक्स था, और नेक्स्ट वीडियो में हम इसको अच्छे से देखेंगे। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, और वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को कहिए, और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। Thank you.